Hello and welcome to StudyIQ. और यहाँ पे आप देखोगे ये है सोलर सिस्टम और बीच में यहाँ पे आपको दिखेगा सन, और सन के आसपास ऑफ कोर्स सारे प्लैनेट्स आप देख पाओगे, मरकरी, वीनस, अर्थ। और जिस तरीके से अर्थ की एक नेचुरल सैटेलाइट है जिसको हम कहते हैं मून, उसी तरीके से कुछ और प्लैनेट्स हैं उनकी भी नेचुरल सैटेलाइट है, जैसे कि फॉर एग्जांपल जुपिटर। जुपिटर एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल है। जुपिटर साइज के हिसाब से सोलर सिस्टम का लार्जेस्ट प्लैनेट है बाय फार, और जुपिटर इतना बड़ा है कि इसकी टोटल 79 नेचुरल सैटेलाइट्स है। जी हाँ, 79। आप अगर हो सकता है कि कोई पुरानी किताब पढ़ो तो वहां पर आउटडेटेड डेटा होगा, वहां पे लिखा हो सकता है कि 55 नेचुरल सैटेलाइट या फिर 60, मगर जो लेटेस्ट काउंट है, जो लेटेस्ट डेटा हमारे पास है, उसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि एज ऑफ 2019 जुपिटर की 79 नेचुरल सैटेलाइट्स है। हो सकता है कि इन द फ्यूचर ये नंबर और बढ़े as we explore Jupiter a lot more. तो इसलिए आप देख पाओगे जुपिटर के आसपास बहुत से ऑर्बिट्स हैं और इन सब नेचुरल सैटेलाइट के आप अगर पार जाओ और जुपिटर को और क्लोजली देखो तो आप नोटिस करोगे कि चार नेचुरल सैटेलाइट जुपिटर का जो आसपास का रीजन है इसको डोमिनेट करती हैं। इन चार नेचुरल सैटेलाइट्स को हम कहते हैं गैलीलियन सैटेलाइट्स। इसमें से एक है कैलिस्टो, फिर गैनेमीड, उसके बाद यूरोपा और फिर आयो। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयो के बारे में। आयो एक बहुत ही ज़्यादा फैसिनेटिंग नेचुरल सैटेलाइट है। साइंटिस्ट ये मानते हैं कि सोलर सिस्टम में ये one of the most volcanic regions है। यहाँ पर मैग्मा का ओशन है, लावा की लेक्स हैं। It is a very hot और डिफिकल्ट प्लैनेट। और एक्चुअली आप नोटिस करेंगे कि जो गैलीलियन सैटेलाइट्स हैं उसमें से सबसे करीब जुपिटर के है आईओ, और इस वजह से काफी बार आईओ पर टाइडल एनर्जी का जोर भी पड़ता है। जुपिटर का जो गुरुत्वाकर्षण है, मतलब कि जुपिटर की जो ग्रेविटी है ये इसको पुल करती है, साथ ही साथ जो बाकी यहाँ पर नेचुरल सैटेलाइट्स हैं इनकी जो ग्रेविटी है ये भी इसको पुल करती है। तो काफी बार आईओ की शेप भी चेंज होती है। जी हाँ बिल्कुल, आईओ काफी बार देखा गया है कि एक एग की शेप का होता है, बाद में जो इसकी शेप है ये कुछ हद तक ज्यादा राउंड हो जाती है, ज्यादा स्फेरिकल हो जाती है। So it is a very interesting natural satellite. और नासा ने रिसेंटली प्रपोज किया है कि यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये मिशन भेजेंगे आने वाले कुछ सालों में। और नासा का जो ये प्रपोज मिशन है to explore the ocean of lava on Jupiter's volcanic moon Io, इस पर आज के समय काफी बातचीत भी हो रही है। यहाँ पे आप देखेंगे फोर्ब्स का आर्टिकल है, daring NASA mission to explore an ocean of lava on Jupiter's volcanic moon Io. ये मिशन देखो इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि अगर ये मिशन आगे कंक्लूड होता है तो हमको आईओ को स्टडी करके ये भी पता लगेगा कि अर्थ की हिस्ट्री क्या थी, अर्थ किस तरीके से फॉर्म हुई और सोलर सिस्टम में किस तरीके से planets, natural satellites cool down होती हैं आफ्टर अ वाइल। तो डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। यूपीएससी पर्सपेक्टिव से it is very important under GS paper three subsection space. Space से रिलेटेड काफी सवाल आते हैं, Prelims पर्सपेक्टिव से भी it is very important. So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, go to Google Play Store and download करो यहाँ पर स्टडी आई क्यू एजुकेशन ऐप, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं हमारा flagship यूपीएससी कोर्स जिसके लिए ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। And don't forget to subscribe to Study IQ and press the bell icon. Now अगर हम बात करें सन से डिस्टेंस की, तो जुपिटर फिफ्थ स्पॉट पे आपको मिलेगा after Mercury, Venus, Earth and Mars. और जैसे मैंने आपको बताया कि जुपिटर की जो 79 सैटेलाइट्स हैं, इसमें से सबसे फेमस, सबसे ज्यादा इंटरेस्ट जनरेट करने वाली नेचुरल सैटेलाइट्स हैं ये चार, आयो, यूरोपा, गैनामीड और कैलिस्टो। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो ये चारों नेचुरल सैटेलाइट्स हैं, they are completely different from each other. Europa को माना जाता है कि ये एक ओशियानिक वर्ल्ड है। साइंटिस्ट मानते हैं कि यूरोपा में बहुत बड़ा ओशन है और पॉसिबिलिटी है कि सोलर सिस्टम में अगर कहीं पर लाइफ है तो ये यूरोपा में है। ये अभी के लिए एज्यूम किया जा रहा है, ऑब्वियसली अभी कुछ कंफर्म नहीं हुआ। फिर आप अगर देखो तो आईओ इससे कंप्लीटली डिफरेंट है। आज के समय जो आईओ की स्थिति है, ये एक समय अर्थ की होती थी जब अर्थ की अर्ली फॉर्मेशन होती थी। हर जगह वॉल्केनिक इरप्शन, लावा और धरती के सरफेस के नीचे जो मैग्मा है ये भी काफी एक्टिव था। सो, पिछले कुछ सालों में नासा ने अनाउंस किया है कि ये स्टडी करेंगे इन गैलीलियन सैटेलाइट्स को। इसमें से जो एक सैटेलाइट है यूरोपा, इसके लिए एक मिशन ऑलरेडी डिसाइडेड है नासा का यूरोपा क्लिपर मिशन। इस पर ऑलरेडी एक वीडियो अवेलेबल है, ये मैंने अपलोड करी थी सितंबर 2019 में। सो यूरोपा क्लिपर के बाद जो अगला मिशन प्रपोज किया गया है नासा के सामने, ये है आईओ वॉल्केनो ऑब्जर्वर। ये एक low cost outer planet mission होगा जो स्टडी करेगा जुपिटर के मून आईओ को और प्राइमरली स्टडी करेगा कि यहाँ पर टाइडल हीटिंग किस लेवल की है और किस तरीके से यहाँ पर वॉल्केनिक इरप्शन होते हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे एक कैमरा भी होगा, तो पहली बार हमको आईओ की प्रॉपर अप क्लोज इमेजेस मिलेंगी इन द नियर फ्यूचर। और ये मिशन हिस्टोरिक इसलिए होगा क्योंकि आईवीओ पहला मिशन होगा जो डेडिकेटेड होगा टुवर्ड्स आईओ। इससे पहले इस नेचुरल सैटेलाइट को स्टडी करने के लिए कोई भी मिशन किसी भी कंट्री द्वारा सेंड नहीं किया गया। अब देखो, साइंटिस्ट आईओ को स्टडी इसलिए भी करना चाहते हैं क्योंकि साइंटिस्ट जानना चाहते हैं कि अर्थ की स्थिति इनिशियल स्टेज पर कैसे थी। आपको पता होगा कि इनिशियली जब अर्थ की फॉर्मेशन हुई थी उसमें एक थ्योरी ये बताती है हमको कि अर्थ से ही मून अलग हुआ था। हालांकि अब और थ्योरीज भी आ रही हैं कि मून एक्चुअली अर्थ से नहीं निकला, मून एक अलग से ऑब्जेक्ट थी in the solar system, Earth ने बस अपनी जो ग्रेविटेशनल फील्ड है इसमें इसको ट्रैप कर लिया। मगर ये यूनिफॉर्मली एक्सेप्टेड है कि आज से कई बिलियन साल पहले जब हेडियन ईयन चल रहा था, हेडियन ईयन मैं आपको ये बता दूं कि ये वो टाइम था जब अर्थ का टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा हाई था, वॉल्केनिक इरप्शन हो रहे थे, धरती पर उस वक्त लाइफ का कोई संकेत नहीं था। हेडियन ईयन के बाद आया आर्कियन ईऑन, उसके बाद प्रोटेरोजोइक ईऑन आया, और अभी के लिए जिस ईऑन में हम जी रहे हैं ये है फेनरोजोइक ईऑन, जब फाइनली हमको धरती पर लाइफ दिख रही है। मगर धरती का जो ओवरऑल एग्जिस्टेंस है इसमें से बहुत ही लंबा समय बीता वायलेंट वॉल्केनिक इरप्शन और लावा के साथ। तो आप ये समझ लो कि जो जुपिटर का मून है आईओ, ये इस वक्त धरती के ऑलमोस्ट हेडियन पीरियड में है, आप कह सकते हैं इवन प्री हेडियन पीरियड में है, क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है और बहुत ही ह्यूज लेवल पर वॉल्केनिक एक्टिविटी हो रही है। तो साइंटिस्ट जानना चाहते हैं कि आईओ इस वक्त किस तरीके से रिएक्ट करता है, आईओ का जो मैग्मा है ये किस तरीके से इसके सरफेस से बाहर निकलता है, और अगर हम आईओ को प्रॉपरली स्टडी कर पाएँ तो हम स्टडी कर पाएंगे कि किस तरीके से Mercury, Venus, Earth, Mars, even जो अर्थ की नेचुरल सैटेलाइट है मून, ये कैसे फॉर्म हुई थी, किस तरीके से जो ये प्लैनेट्स हैं, जो ये सेलेस्टियल बॉडीज़ हैं, ये धीरे-धीरे कूल डाउन होती है और कूल डाउन होने से पहले का जो प्रोसेस है वो क्या है। और अभी के लिए आईओ इतना वॉल्केनिक क्यों है, इसका रीजन मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि 42 आवर्स में काफ़ी बार ये अपनी शेप चेंज करता है बिकॉज ऑफ ग्रेविटेशनल पुल। एक तरफ जुपिटर का पुल है, दूसरी तरफ कहीं जो बाकी नेचुरल सैटेलाइट्स हैं उनका गुरुत्वाकर्षण है, तो काफ़ी यहाँ पर आप कह सकते हैं फ्रिक्शन होती है और उसकी वजह से बहुत ही लार्ज स्केल पर फ्रिक्शनल टाइडल हीटिंग यहाँ पर देखने को मिलती है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि आईवीओ को नासा लॉन्च कब करेगा। देखो अभी के लिए ये एक प्रपोज मिशन है। नासा के सामने साइंटिस्ट ने चार मिशन रखे हैं। एक तो है आईवीओ, दूसरा है Trident mission. Trident mission explore करेगा ट्राइटॉन को। ट्राइटॉन एक नेचुरल सैटेलाइट है नेपच्यून की। और फिर दो और मिशन है जो वीनस को स्टडी करना चाहते हैं, एक है वेरितास और दूसरा डाविंची प्लस। तो नासा देखना होगा कि प्रायोरिटी किस मिशन को देता है। अभी के लिए बात चल रही है कि मोस्ट प्रॉब्ली ये लोग आईवीओ को स्टडी करेंगे और ऑलरेडी इस पर काम करना नासा स्टार्ट कर चुका है। और देखो ये मिशन लॉन्च होगा 2028 से लेकर 2029 में और इसको जुपिटर के मून आईओ पर पहुंचने में लगेंगे करीब साढ़े तीन साल। तो 2033 के आसपास जुपिटर के मून्स की ज़्यादा प्रॉपर इमेजेस, ज़्यादा प्रॉपर नॉलेज हमको मिलेगी। और वैसे आप अगर देखो तो इस मिशन में कुछ लैंडर या फिर कोई रोवर हो नहीं सकता क्योंकि जो एरिया है काफ़ी वॉल्केनिक है। नासा बस यहाँ पे एक प्रोब भेज पाएगा जो 10 क्लोज फ्लाई बाय करेगा ऑफ आईओ। उसके बाद उस रीजन में मोस्ट प्रॉब्ली प्रोब सर्वाइव नहीं कर पाएगा, इट विल गेट डिस्ट्रॉयड। और देखो आईओ के सरफेस पे एक पर्टिकुलर रीजन है जहां पर नासा की काफ़ी जिज्ञासा है, जिसको लेकर नासा काफ़ी इंटरेस्टेड है। इसका नाम है लोकी पेतेरा। ये एक ह्यूज लेक है ऑफ लावा। इस टाइप की लेक सोलर सिस्टम में कहीं पर देखी नहीं गई कि एक कंप्लीट लेक हो, वहां पे बस लावा हो। It is a very interesting region. यहाँ पे आप अगर देखेंगे ये है आईओ की एक थ्री डी इमेज और यहाँ पे है लोकी पतेरा। तो इन पर्टिकुलर नासा यहाँ पर भी काफ़ी इंटरेस्टेड है और मोस्ट प्रॉब्ली इसकी बहुत ही बेहतरीन इमेजेस ये कैप्चर करने की कोशिश करेंगे। और एक फाइनल क्वेश्चन हो सकता है कि क्या आईओ पर, अ, लाइफ हो सकती है, क्या यहाँ पे हम लाइफ को एक्सप्लोर करेंगे?
देखिए चांसेस ना के बराबर हैं। आईओ जिस टाइप की कंडीशन में है वहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट नहीं कर सकती फॉर द टाइम बीइंग, तो यहाँ पर लाइफ को एक्सप्लोर करने का आइडिया नहीं है। मेन कॉन्सेप्ट है यहाँ पर कि आईओ को स्टडी करके हम धरती के इतिहास को और अच्छे से जान पाएंगे। So this is right now the end of this video. Thanks for listening and as always God bless you all.